नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ निकंज पारिक और आप देख रहे हैं आपका चैनल interior Dost. तो आप लोग बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं नीचे, जिसकी वजह से मेरे को नए नए वीडियो बनाने का जो है ना प्रेरणा, मोटिवेशन मिलता रहता है। उसके लिए सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से जो भी लोग प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे जो मोटिवेशनल कमेंट्स करते हैं मेरी, मतलब जो भी मैं <laughs> काम कर रहा हूँ उसके बारे में कुछ पॉजिटिव लिखते हैं, तो उससे मुझे दोबारा वीडियो बनाने की इच्छा हो जाती है। तो अभी रिसेंटली एक कमेंट आया था कि सर आप बेड के ऊपर भी वीडियो बनाइए, बेड के ऊपर आपने कोई भी वीडियो नहीं बनाया। तो मुझे उम्मीद है ये जो वीडियो है इसको देखने के बाद आपको ज़्यादातर जो क्वेश्चंस आते हैं बेड के बारे में कि कौन सा बेड बनाए, कौन सा बेड अच्छा होता है, तो ये सब चीज़ें के चीज़ों के बारे में आपको इस वीडियो से पता चल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बेड के ऊपर। सबसे पहले बात करते हैं कि बेड कितने तरीके के नॉर्मली बाजार में अवेलेबल है। तो देखो, सबसे पहले मैं ऐसे है ना, ऐसे इसका कोई वो इंपॉर्टेंस वाइज नहीं है सीक्वेंस, ऐसे ही बोल रहा हूं मैं नाम। तो देखो, सबसे पहले मेटल के बेड, मेटल मतलब लोहे के जो बेड बने हुए होते हैं उसमें काफ़ी सुंदर सुंदर अच्छी अच्छी डिजाइंस बन जाती है। फिर दूसरा जो बेड आ गया वो आ गया प्योर वुड का, रियल लकड़ी का बेड, बट जिसके नीचे बॉक्स नहीं है। फिर इसी में प्योर लकड़ी का बेड लेकिन जिसके नीचे बॉक्स है। और एक और जो बेड है, आ, मतलब ये ऐसा समझ लीजिए दो, दो तरीके के बेड हो गए। तीसरा जो बेड है वो समझ लीजिए प्लाई और माइका या बोर्ड और माइका को का कॉम्बिनेशन करके जो बेड बनाए जाते हैं वो। और अभी रिसेंटली जो अभी ना ताजा ताजा बिल्कुल मार्केट में जो गर्मा गर्म आया हुआ है वो है Upholstered Bed. Upholstered Bed मतलब पूरा बेड बना और बेड के ऊपर से हमने कपड़े का या रेक्सिन का या प्योर लेदर का भी अपहोल्स्ट्री ऊपर से कर दी, काफी सारी उसमें डिजाइन ऐड कर दी, बहुत सारे फीचर्स ऐड कर दिए। ये एक लेटेस्ट एंट्रेंट है बेड में, तो मतलब प्रीमियम लग्जरी अगर आओ ना, जैसे कोई चीज को ऊपर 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 ले जाने से, तो ये सबसे लेटेस्ट जो है फुल्ली Upholstered Bed. तो इससे तो आपको ये पता चल गया कि अगर आप बेड खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो कितने सारे ऑप्शन है आपको बेड खरीदने के। ये इतने सारे ऑप्शंस है बेड में। इसमें एक और चीज ऐड कर सकते हैं, वो है सोफा कम बेड। सोफा भी हो जाए जिसके पास जगह की थोड़ी समस्या है और कभी कोई गेस्ट वगैरह आ जाए तो उनको अलग से एक आ, सोने की मतलब व्यवस्था भी हो जाए और सोफा भी हो जाए, तो सोफा कम बेड है। कभी अगर जरूरत होगी तो इसके बारे में एक अलग से वीडियो बनाएंगे अगर आप कमेंट करेंगे तो। तो सबसे पहले बात करते हैं मेटल बेड की। और मेटल बेड तो आप समझ ही गए, मेटल बेड मतलब इसमें ऐसा नहीं कि सिर्फ लोहे का ही बेड है, लोहे का भी बनता है, स्टेनलेस स्टील का भी बनता है और लोहे में काफ़ी तारीख तरीके के अलग अलग तरीके की कोटिंग करते हैं। तो हम इसको ऐसे मान लेते हैं लोहे का बेड, स्टेनलेस स्टील भी एक तरीके का लोहा ही है। तो लोहे का बेड जो है उसकी एडवांटेज और डिसएडवांटेज, ताकि आपको डिसीजन लेने में आसानी हो कि मुझे बेड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। कहीं कहीं पे अच्छा भी लगता है। इसकी सबसे बड़ी जो एडवांटेज मुझे लगती है ना मेटल बेड की, ये है कि वो दिखने में बिल्कुल एकदम यूनिक सा, अलग सा, डिफरेंट सा लुक देता है, कहीं पे भी रखा हुआ रहता है।
और ऐसे ना जैसे कहीं पे भी आप Metal Bed रखा हुआ दिखोगे तो अगर उसके नीचे खूब सारा सामान रखा हुआ नहीं है तो, तो वो बिल्कुल है ना क्लीन सा और है ना ऐसे एरी जो रूम है ना उसको यूँ हवादार बनाता है, ये मेरे को लगता है। एक और इसमें एडवांटेज ये है कि इसमें बहुत सारी डिजाइंस बन सकती है। जो हेडबोर्ड है या जो लेग है, इसमें काफ़ी सारी डिजाइंस, काफ़ी सारे कॉम्बिनेशंस, कलर कोटिंग, जो पाउडर कोटिंग अगर आप करा लेते हैं या कोई इलेक्ट्रोप्लेटिंग करा लो या पीवीडी कोटिंग करा लो, तो ऐसा भी लुक दे सकते हो कि भाई बिल्कुल ही सोने का ही बेड है। इस तरीके का लुक इसमें आप क्रिएट कर सकते हो Metal Bed में। लोहे का जो बेड है, Metal Bed है, इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा है। मतलब एक लोहा है और उसमें आपने प्रॉपरली ट्रीट करके आपने वेल्डिंग वगैरह अच्छी मजबूत करा रखी है, तो इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा है, काफ़ी सालों तक ये चलता है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं आती है Metal Bed में। और अगर अपने अपन ने एमएस का मतलब लोहे का बेड बनाया है और एक बिल्कुल है ना मिनिमलिस्टिक सी डिज़ाइन बनाते हैं, तो ये बहुत रीजनेबल भी पड़ता है, बहुत महंगा नहीं पड़ता, काफ़ी रीजनेबल सी प्राइस में लोहे का बेड विथ पाउडर कोटिंग और जो सोने की जगह वहाँ पे आपने प्लाई लगा दी ढंग की क्वालिटी की, तो बहुत महंगा नहीं आता, काफ़ी रीजनेबल प्राइस में ये बेड मिल भी जाता है। और ये काफ़ी बार ये मॉड्यूलर फॉर्मेट में भी आता है, डिसमेंटल हो जाता है, मतलब जो इसके जो सपोर्ट सिस्टम्स वगैरह वो लूज आते हैं, आप इसको नट बोल्ट से लूज टाइट कर लीजिए या इसको है ना क्लैंपिंग सिस्टम में भी बनता है। तो ये आ, इस बेड की एडवांटेज है कि जब आपको चाहिए तब आप इसको यूज़ करो, नहीं चाहिए तो इसको आप डिसमेंटल करके आप पैक करके रख भी सकते हैं अगर आपके पास जगह है तो। और चूंकि लोहे का बना हुआ है तो इसमें एज सच, एज सच कोई मेंटेनेंस की दिक्कत नहीं है, बहुत कम मेंटेनेंस इसमें आता है और काफ़ी सालों साल तक ये चल सकता है। अब इसी की डिसएडवांटेज की बात कर लेते हैं। एक तो इसकी जो सबसे बड़ी जो डिसएडवांटेज है लोहे की बेड की, वो है कि जब आप इसमें सो रहे होंगे और जब आप मूव करते हैं ना, तो अगर ये बहुत अच्छी तरीके से नहीं बना हुआ तो इसमें ना थोड़ी आवाज़ें आ सकती है, क्या क्या कूं कूं इस तरीके की आवाज़ आ सकती है। तो जब भी आप ऐसे फोल्ड इधर उधर मूव करेंगे तो बेड में आवाज़ आ सकती है। दूसरी चैलेंज ये है कि अगर ये लोहे का बना हुआ है, अगर और इसको आपने प्रॉपरली ट्रीट नहीं करा हुआ है या हल्के लोहे में बना हुआ है, तो रस्ट लगने की वजह से, जंग लगने की वजह से या वेल्डिंग खुलने की वजह से भी ये टूट सकता है। तो थोड़ा प्रॉपर जो थिकनेस है लोहे का वो होना बहुत ज़रूरी है और उसको फिर जंग नहीं लगे उसका ट्रीटमेंट करना भी बहुत ज़रूरी है इसमें। तो ये एक प्रॉब्लम हो सकती है कि इसमें जंग लग जाए, गल जाए या मॉइस्चर वाली जगह है जहाँ ना डैम्प वगैरह है तो वहाँ पे जंग लग सकता है, इसकी जो पाउडर कोटिंग वगैरह है उसकी लेयर्स निकल सकती है, पपड़ी निकल सकती है, इस तरीके के चैलेंज इसमें आ सकते हैं। और कभी कभार जैसे बहुत अच्छे से नहीं बनाओ या आपके ओवरऑल एम्बियंस में ये थोड़ा सा ऐसा ना सस्ता सा लुक भी दे सकता है, डिपेंड करता है कि कैसा बेड बना हुआ है। ये तो हो गया Metal Bed का। अब दूसरा जो पार्ट है वो हम बात करते हैं लकड़ी से बने हुए विथ बॉक्स और विदाउट बॉक्स वाले बेड के बारे में। तो देखो, लकड़ी से, प्योर लकड़ी का अगर आप बेड बनाते हो तो क्या एडवांटेज है उसके बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। जो ये जो लकड़ी का बेड है ये एवरग्रीन है, ये पहले भी बनता था, अभी भी बन रहा है और आने वाले टाइम में भी ये बनता रहेगा और ये हमेशा चलता है।
दूसरी चीज़ सबसे बड़ी एडवांटेज ये है कि ये इतना ज़्यादा बिकता है तो इसकी जो है ना प्रोडक्शन ज़्यादा होने की वजह से इसकी कॉस्ट भी उस ट्रेंड पे, जिस समय पे आप खरीद रहे हैं उस समय की जो मार्केट रेट है उसके हिसाब से काफ़ी रीजनेबली प्राइस्ड होता है। बहुत सालों तक चलता है, सालों साल तक चलता है। एक बार आप लकड़ी का बेड खरीद लीजिए, बहुत सालों तक ये जो लकड़ी का बेड है वो चलता है। और आप इसको मतलब क्या होता है ना, रीलुक, मतलब आपने खरीदा और मान लीजिए पंद्रह साल हो गए, बीस साल हो गए, पच्चीस साल हो गए, तो इसको दोबारा से पॉलिश वॉलिश करवा करके नया लुक भी, ना फ्रेशनेस भी इसमें आप ऐड कर सकते हैं। और मतलब उसे ना क्वालिटी में कोई डिफेक्ट नहीं आएगा, बट वापस नया जैसा हो जाएगा। लकड़ी के बेड की सबसे बड़ी जो दिक्कत है ना वो ये है कि इसमें बोरर या दीमक लग सकती है, ये एक मेजर डिसएडवांटेज है। और विदाउट बॉक्स वाला बेड है तो उसकी और जो Metal Bed है उसकी एक जैसी समस्या, बॉक्स नहीं है तो उसका प्रॉपर सपोर्ट नहीं होता है, तो वो हो सकता है थोड़ा हिल जाए बेड। जैसे कभी किसी ने ढंग से इसको हैंडल नहीं किया, कभी ड्रैग कर लिया, तो ये ना उसका बैलेंस डगमगा जाए या इसके जो लॉक्स है वो लूज होने की वजह से यूँ ढीला अनस्टेबल हो सकता है। लेकिन अगर बॉक्स वाला बेड है तो उसका तो मेरे हिसाब से कुछ प्रॉब्लम आती नहीं है, वो तो सालों साल तक चलता है। बस एक ही दिक्कत है उसमें कि उसका जो बॉक्स होता है ना नीचे का, उसमें खूब सारा अटाला बिना फालतू की चीज़ें इकट्ठी हो जाती है, जो दस-दस साल तक, पाँच-पाँच साल तक हम कभी यूज़ भी नहीं करते, लेकिन उसके अंदर पड़ी रहती है। लेकिन घर की जो लेडी है, महालक्ष्मी है, ये कहेगी कि कोई भी ऐसी आइटम जो उसके अंदर रखी होती है वो अचानक से जिस दिन ज़रूरत होती है ना उस दिन जब निकल के आती है तो बहुत काम में आती है। विंटर वाले ड्रेस समेट के रख देते हैं, रजाइयाँ, जो ब्लैंकेट्स वगैरह वो जब समर्स आते हैं तो उसमें रख देते हैं। अगर आप लकड़ी का बेड थोड़ा महंगा भी खरीद लेते हो ना तो जो ये बहुत सस्ता पड़ता है। वो कैसे सस्ता पड़ता है कि जैसे सपोज मान लीजिए आज आपने लकड़ी का बेड खरीदा और आपको लग रहा है कि यार ये तो बहुत महंगा पड़ गया, क्योंकि अभी आज की तारीख में तीस पैंतीस हज़ार रुपये की एवरेज रेट विथ बॉक्स वाले लकड़ी के बेड की पड़ रही है। तो सपोज मान लीजिए आपने कोई थोड़ा और ज़्यादा अच्छा खरीद लिया तो पैंतालीस हज़ार में खरीद लिया, साठ हज़ार रुपये में खरीद लिया, अलग-अलग किसी किसी कारण से जब अगर रेट बढ़ गई। लेकिन जितने साल वो चलेगा ना उसकी लाइफ से अगर आप इस रेट को कंपेयर करोगे तो बहुत ही सस्ता पड़ता है लकड़ी वाला, प्योर लकड़ी वाला बेड। लकड़ी वाले बेड में अलग-अलग लकड़ियों का भी काफ़ी सारा प्रोविजन है। जैसे आप आ, सबसे सस्ता अगर आप लेना चाहो तो अकाशिया का ले सकते हो, शीशम का ले सकते हो, सागवान का ले सकते हो, ऐसे अलग-अलग तरीके की लकड़ी इसमें अवेलेबल है। तो मतलब होता है ना जैसे अलग-अलग वैरायटी ऑफ वुड को भी आप यूज़ कर सकते हो। तो जो एक नेचुरल प्रोडक्ट को घर में रखने का जो एडवांटेज है, अगर कोई वास्तु वाले होंगे या इस तरीके के जो इस एनर्जी को कैलकुलेट करने वाले जो लोग हैं वो इसके बारे में सही राय दे सकते हैं। और इसमें जो लकड़ी के बेड में एक और एडवांटेज है कि आप अपनी चॉइस के हिसाब से, अपनी पसंद के हिसाब से इसको बनवा सकते हैं। बिल्कुल मिनिमलिस्टिक प्लेन डिज़ाइन चाहिए वैसे बनवा सकते हैं, थोड़ी सी हल्का हल्की फुल्की डिज़ाइन ऐड करना चाहे हल्की फुल्की डिज़ाइन ऐड कर सकते हैं, या बहुत ज़्यादा हैवी क्राफ्टमैनशिप और बहुत ज़्यादा अच्छी डिज़ाइंस, एक्सक्लूसिव बिल्कुल एथनिक डिज़ाइंस भी आप करना चाहें तो कर सकते हैं। तो ये हो गया लकड़ी वाले बेड का एडवांटेज डिसएडवांटेज। मेरे हिसाब से बस इस मेरे को जो लग रहा है ना कि जो प्योर लकड़ी का जो बेड है उसमें एक ही डिसएडवांटेज है अगर उसमें दीमक लग गई तो ही, और एक हैवी होता है, जैसे जहाँ रख दिया वहाँ बहुत भारी है, अगर आप चाहो ना उसको हटाना हटाना सरकाना तो उसके लिए तीन चार आदमी चाहिए, और बॉक्स वाला बना रखा तो पहले बॉक्स खाली करो फिर आप उसको मूव करो। इसमें एक जो फीचर्स आप ऐड कर सकते हो, एक तो जैसे मैनुअली आप इसको खोल सकते हो जो स्टोरेज है उसको, दूसरा इसमें आजकल जो हाइड्रोलिक्स लगते हैं वो काफ़ी कन्वीनियंट है, आपने उसको उठाया तो हाइड्रोलिक ऊपर हो जाता है। और तीसरा जो है इसमें एक और ऑप्शन ये है कि आप चाहें इसमें तो इसमें साइड में से लेफ्ट में आधा ड्रॉर निकल जाए और राइट में आधा ड्रॉर निकल जाए, ये कर सकते हैं। लेकिन जो खुलने वाला सिस्टम है उसमें स्टोरेज ज़्यादा मिलती है, ड्रॉर में स्टोरेज की जो स्पेस है वो काफ़ी कम हो जाती है, कॉस्ट भी ज़्यादा हो जाएगा ड्रॉर बनाने का। अब बात करते हैं Upholstered Bed के बारे में। अगर आप बोलोगे तो इसका एक अलग से वीडियो बना देंगे, लेकिन शॉर्टकट में बात कर लेते हैं। Upholstered Bed मतलब एक बेड बनाया किसी भी चीज़ में, प्लाई से या रियल वुड से, तो क्यों बनाएंगे कोई, प्लाई से, एमडीएफ से, Prelaminated Board से, इन सब चीज़ों से बनाते हैं। लेकिन और उसके ऊपर फिर फोमिंग करके और अपोल्स्ट्री कर देता है। अपोल्स्ट्री कपड़े की हो सकती है, अपोल्स्ट्री लेदराइट जो रेक्सिन जिसको बोलते हैं लेदराइट की हो सकती है, या प्योर लेदर की भी मैंने देखी है, वो उसकी भी अपोल्स्ट्री होने लगी है। और कपड़े में बहुत अच्छी वाइड वैरायटी आती है, बहुत अलग-अलग तरीके के कपड़े आते हैं, आपकी कलर चॉइस के हिसाब से जो आपको डिज़ाइन कलर पसंद आए वैसे Upholstered Bed बन जाते हैं। हेडबोर्ड बहुत सुंदर बनता है क्योंकि पूरा बेड एक ही कलर का, हेडबोर्ड में आप कॉन्ट्रास्ट दे सकते हो या सेम कलर में बना सकते हो। और उसमें फोमिंग वोमिंग करने की वजह से जब आप बैठ के पलंग में बैठ के आप हेडबोर्ड पे थोड़ा रेस्ट करोगे तो बहुत ही लग्जरियस और कंफर्टेबल फील आती है Upholstered Bed में। Upholstered Bed में काफ़ी सारे गैजेट्स भी ऐड हो सकते हैं, स्विच बोर्ड्स वगैरह भी आजकल ऐड कर देते हैं बेड में, म्यूजिक सिस्टम्स भी ऐड होने लग गए हैं, बहुत सारे हाई एंड काफ़ी आप देखोगे अगर आप सर्च करोगे गूगल में तो बहुत सारी वैरायटी इसमें आपको Upholstered Bed में आपको देखने को मिलेगी। अब इसकी अब Upholstered Bed की अगर अपन डिसएडवांटेज की बात करें तो एक तो इसमें क्या है कि ये एक तो महंगा बहुत हो सकता है, दूसरा जो अपहोल्स्ट्री है उसकी क्वालिटी और वो फट गई या कोई गंदी हो गई तो वो मेंटेनेंस वाला जो इशू है उसको साफ वाफ करना, कट गया कहीं से, लेदराइट लगाया लेदराइट कट गया, या कपड़ा है कपड़ा कहीं से डैमेज हो गया या कोई स्पॉट आ गया उसमें, तो वो चैलेंज आ सकता है कि वह आपको पूरा अपहोल्स्ट्री चेंज करनी पड़ सकती है। और जो स्टोरेज वाला जो चक्कर है वो भी काफ़ी कम रीजनेबल सा स्टोरेज मिल सकता है, लेकिन जब इतनी इतना महंगा अगर आप बेड बना रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि आप उसमें कोई स्टोरेज वगैरह रखेंगे, लेकिन विथ स्टोरेज विदाउट स्टोरेज दोनों मिलते हैं Upholstered Bed. एक और मजेदार चीज़ है कि ये मॉड्यूलर फॉर्मेट में मिलता है, जैसे ना बैक अलग आएगा, साइड यूनिट्स अलग आएगी, बीच का सपोर्ट सिस्टम अलग आएगा, फ्रंट का पैनल अलग आएगा अगर आप रेडीमेड लेते हो तो, और घर में बनवा रहे हो तो एक अलग बात है। अगर ह्यूमिड एरिया है तो वहां पे ये जो Upholstered Bed होता है उसमें क्या है कि ये जो अपहोल्स्ट्री होती है उसमें ये सिम बैठ जाती है, अंदर जो फोम है वो भी मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है, तो वो एक चैलेंज जरूर मैंने एक्सपीरियंस किया है। तो ये छोटी-मोटी प्रॉब्लम है, और ऐसा नहीं है कि कोई भी बेड ख़राब है या कोई भी बेड अच्छा है, सारे बेड बहुत अच्छे हैं, जैसे आपकी क्या बोलते हैं जेब में ताकत है, आपकी जो टेस्ट है उस हिसाब से। तो ये ओवरऑल एक मैंने आइडिया दिया है बेड के बारे में कि कितने तरीके के बेड आते हैं। इसमें एक बेड छूट गया है, आ, वो है जो आजकल जो मॉड्यूलर Prelaminated Board में कंपनीज जो Prelaminated Board का बेड बनाती है वो एक बेड रह गया है, तो उसके बारे में अलग से किसी वीडियो में Prelaminated Bed के बारे में बात करेंगे। जो आपने नोट किया होगा ना, आप अमेजॉन वगैरह में अगर आप देखते हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा Prelaminated Board का बेड का, तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा। और अगर आप कमेंट करेंगे तो Prelaminated Board या एमडीएफ या एचडीएफ के जो बोर्ड आते हैं उनके बारे में भी अलग से बात करेंगे। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो से आपको एक बेड के बारे में पूरा आइडिया लगा होगा। और अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट में जरूर करिएगा। आप चाहें कि किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे पूरा वीडियो बनाना तो वो भी आप नीचे लिखिएगा, तो उसके बारे में भी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। और बाकी सारी चीज़ें ठीक है, नीचे गद्दा लगा के सो जाइए सबसे बढ़िया है। और बेड में सोइए, Metal Bed में सोइए, <laughs> लकड़ी वाले बेड में सोइए, प्लाई माइका वाले बेड में सोइए, Prelaminated Board वाले बेड में सोइए, फुल्ली Upholstered Bed में सोइए, सब बराबर ही है, कोई खास बड़ी बात नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ढंग का खाना खाना चाहिए और एक्सरसाइज करना चाहिए। अपने शरीर को थोड़ी तकलीफ देते रहिए ताकि उसको काम करने की आदत रहे। साइकिल चलाइए, पैदल चलिए, बच्चों के साथ खेलिए, खुश रहिए और दुनिया के सबसे प्यारे दो शब्द, जय हिंद।